तो भाई हमने चैनल पे कितने सारे पीसीज, लैपटॉप्स वगैरह रिव्यू करते हैं और उसके अंदर जो गेमिंग टेस्ट होता है ना, उसमें आपने नोटिस करा होगा कि स्क्रीन पे हमारे CPU-GPU के और FPS वगैरह के stats आते हैं। तो मेरे से कमेंट सेक्शन में बहुत लोग पूछते हैं कि भैया ये stats आप कैसे शो करते हो, हमारे को भी बताओ, क्योंकि हमारे को हमारे लैपटॉप्स भी टेस्ट करने होते हैं कि हमारी यूनिट वैसा परफॉर्म कर रही है जैसा आपने वीडियो में दिखाया है या लैपटॉप में कुछ दिक्कत है। तो भाई ये बड़ा क्रूशियल टॉपिक है। वैसे इसके ऊपर ना हम ऑलरेडी बहुत पहले वीडियो बना चुके हैं, लेकिन वो वीडियो काफी पुरानी हो चुकी है। उसके बाद काफी अपडेट भी आ चुके हैं, लैपटॉप के प्रोसेसर वगैरह नए हो चुके हैं, तो कुछ एक्स्ट्रा प्रोसेस भी मैं ऐड करूंगा और आपको बताऊंगा कि ये सारे stats आप अपनी स्क्रीन पे कैसे ला सकते हो। सबसे पहले आपको जाना है गूगल पे, वहां पे टाइप करना है msi afterburner, पहली वेबसाइट का लिंक मिल जाएगा ऑफिशियल वेबसाइट का, और यहाँ पे डाउनलोड आफ्टरबर्नर का ऑप्शन मिलेगा, इसको आपको कर लेना है डाउनलोड। और डाउनलोड करके यहाँ पे आपको एक जिप फाइल मिल जाएगी msi afterburner की, इसको आपको कर लेना है एक्सट्रैक्ट, और इसके अंदर से मिलेगी एप्लीकेशन फाइल, इसको इंस्टॉल कर लेना। बेसिक इंस्टॉलेशन प्रोसेस है, नेक्स्ट नेक्स्ट करना है इसके अंदर। और यहाँ पे ना रिवा ट्यूनर स्टैटिस्टिक्स करके एक टिक आ रहा होगा, इसको अनचेक मत करना क्योंकि ये वाला सॉफ्टवेयर बहुत जरूरी है ऑन स्क्रीन stats दिखाने के लिए। तो यहाँ पे हमारे को कुछ ऐसा सॉफ्टवेयर मिल जाएगा, यहाँ पे आपको इस सॉफ्टवेयर के अंदर कुछ नहीं छेड़ना है। लेफ्ट में एक सेटिंग्स का आइकन मिलेगा, इस पे करना है क्लिक, कुछ इस टाइप का इंटरफेस आपके सामने खुल जाएगा। सबसे पहले आपको चेक करना है आपका जीपीयू। यहाँ पे देखो जीपीयू वन है मेरा डेडिकेटेड जीपीयू, और जो जीपीयू टू है वो मेरा आईजीपीयू है जो प्रोसेसर वाला होता है। आपको वही वाला जीपीयू सेलेक्ट करना है जो आपका डेडिकेटेड जीपीयू है, और उसका नंबर भी याद रखना है, जैसे इसके अंदर जीपीयू वन करके लिखा है। वैसे कुछ केसेस में जीपीयू टू भी हो सकता है। उसके बाद आपको कुछ नहीं छेड़ना, आपको मॉनिटरिंग वाले टैब के अंदर जाना है। मॉनिटरिंग वाले टैब के अंदर आपको एक ग्राफ करके एरिया मिल रहा है ना पूरा, इसके अंदर आप देख सकते हो बहुत सारे stats दिखा रहा है। इसके अंदर आप कंफ्यूज हो जाओगे भैया हमारे को कौन कौन से ऑन करने हैं। तो जो मेरी वीडियो में आप देखते हो ना सीपीयू के जीपीयू के जितने लिमिटेड stats हैं जो हमारे को जरूरी होते हैं, वो मैं आपको एक एक करके बताता हूँ। यहाँ पे मेरे केस में सबसे ऊपर आपको Temperature दिखा रहा है, तो यहाँ पे Temperature को आपको क्लिक करना है, show in on screen display पे टिक कर देना है। उसके बाद जीपीयू का usage आ जाएगा। आप देख सकते हो मैं जीपीयू वन को सेलेक्ट कर रहा हूँ, जीपीयू टू को नहीं, क्योंकि डेडिकेटेड वाला चेक करना है ना हमारे को। और आपके केस में ऐसा भी हो सकता है कि आपको Temperature usage पहले ना दिखाए, कोई और स्टैट दिखा दे, या हो सकता है ये वाले stats दिखाए ना, उसका भी एक तरीका है, वो मैं आपको भी आगे दिखाता हूँ। तो यहाँ पे जीपीयू Temperature हो गया, जीपीयू usage हो गया, उसके बाद जीपीयू का मेमोरी usage हो गया, जिससे पता लगता है कितने जीबी हमारा जीपीयू यूज हो रहा है। फिर जीपीयू की कोर क्लॉक आ जाएगी जो हमारी क्लॉक स्पीड होती है, फिर आ जाएगी जीपीयू की पावर जो हमारी टीजीपी होती है। ये तो हो गया जीपीयू के stats. अब बारी आ जाती है सीपीयू की। जैसे आप सीपीयू Temperature देख सकते हो, यहाँ पे 32 नंबर तक दिखा रहा है, लेकिन उसके नीचे एक सीपीयू Temperature है जिसके आगे नंबर नहीं है। हमारे को वो वाला show in on screen display करना है। ये बिना नंबर वाला मैं आपको क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि ये बेसिकली एवरेज होता है, आपके सारे कोर थ्रेड्स का एक एवरेज बताता है कि कितना सीपीयू का Temperature है। और जब आप show in on screen display कर दोगे ना तो इन ओएसडी करके लिखा आ जाएगा सामने। तो यहाँ पे हमारा पहले सीपीयू Temperature हो गया। सिमिलरली CPU-GPU usage में भी देखो कितने सारे नंबर आ रहे हैं, उसमें भी हमारे को CPU usage बिना नंबर वाला सेलेक्ट करना है। उसके बाद सीपीयू क्लॉक स्पीड सेट करनी है, फिर आगे सीपीयू की पावर जो हमारी टीडीपी होती है, उसके बाद हमारी ram usage कि रैम कितनी यूज हो रही है आपके गेमिंग के टाइम पे, और उसके बाद मेनली आ जाएगा फ्रेम रेट। और फ्रेम रेट के अंदर भी हमारे को दो तीन ऑप्शन हो रहा है, जैसे एवरेज, मैक्सिमम, मिनिमम और वन परसेंट लोज वगैरह। अगर ये आपको देखना हो तो अपने हिसाब से ऑन कर सकते हो। हम आपको वीडियो में रियल टाइम फ्रेम रेट ही दिखाते हैं। उसके बाद ये सब करके नीचे अप्लाई का बटन दबा दो और ओके कर दो। उसके बाद जब आप गेम ओपन करोगे तो कुछ इस तरीके से stats आपके ऊपर शो कर देगा, और आप देख सकते हो बहुत छोटे stats दिखा रहा है। तो इनका साइज कैसे बड़ा करना है, जैसे हम अपनी वीडियो में दिखाते हैं। यहाँ पे टास्क बार के राइट साइड में आप यहाँ पे क्लिक करोगे ना तो यहाँ पे सारी एप्लीकेशंस आपकी दिखा देगा। इसके अंदर आप देख सकते हो ब्लू कलर का मॉनिटर टाइप सा बना हुआ है जिसके ऊपर नंबर बना हुआ है। ये वाली एप्लीकेशन पर आपको क्लिक करना है। ये वही रिवा ट्यूनर स्टैटिस्टिक्स है जो मैं आपको बता रहा था ना। यहाँ पे ऑन स्क्रीन डिस्प्ले का जूम देख सकते हो, इसका साइज हमने बढ़ा दिया अपने हिसाब से, जैसा आपका मन करे वैसा बढ़ा सकते हो, जितना बड़ा आपको देखना अपनी स्क्रीन पे।
और उसके अलावा ऑन स्क्रीन डिस्प्ले के स्टैटिस्टिक्स की ना कलर्स वगैरह चेंज करने हो या उसका फॉन्ट वगैरह चेंज करना हो, बहुत सारे ऑप्शन मिलते हैं, ये आप अपने हिसाब से छेड़छाड़ कर सकते हो। और यहाँ पे साइज बड़ा करने के बाद आप देख सकते हो गेम के ऊपर stats वगैरह कितने बड़े बड़े साफ सुथरे दिखाई दे रहे हैं। अब ये तो हो गया सबसे इजी वाला प्रोसेस कि हाँ भाई आपने सॉफ्टवेयर खोला, सारे stats आपको मिल गए, आपने ओएसडी पे लगा दिए, आपको गेम में दिख गए। लेकिन इसके बाद क्या सीन है, जो भी नई जनरेशन वाले लैपटॉप लॉन्च होते हैं, नए सीपीयूज लॉन्च होते हैं, तो msi afterburner के अंदर ये सारे stats नहीं दिखाता। तो आपको गूगल पे जाके टाइप करना है hwinfo, आपको पहली वेबसाइट मिल जाएगी। यहाँ पे आप इसकी वेबसाइट पे जाओगे, यहाँ पे आप इसका इंस्टॉलर डाउनलोड कर सकते हो। इंस्टॉल करना बहुत ईजी है, बहुत बेसिक सी वेबसाइट है इसकी, और इस सॉफ्टवेयर की भी बेसिक सी इंस्टॉलेशन है, इसको कर लो आप इंस्टॉल। और यहाँ पे आपको इसको कर देना है लॉन्च, और यहाँ पे सेंसर्स ओनली पे टिक करना है, और यहाँ पे इसको कर देना है स्टार्ट। अब ये खुल गया हमारा सॉफ्टवेयर जिसके अंदर सीपीयू के वो सारे stats आ रहे हैं जो नॉर्मली msi afterburner में भी नहीं दिखते, बिल्कुल डिटेल में। चेक क्लॉक स्पीड देखनी हो, चाहे Temperature देखने हो, चाहे वाटेज देखनी हो, बहुत सारी चीजें आपको यहाँ पे दिख जाएंगी। सीपीयू की भी, जीपीयू की भी, रैम की भी, इवन मदरबोर्ड या स्टोरेज तक की भी मॉनिटरिंग आप इस ऐप में कर सकते हो। अब आपको सॉफ्टवेयर में करना क्या है, नीचे कॉन्फ़िगर सेंसर्स करके ऑप्शन मिलेगा, इस पे सेटिंग पे क्लिक करना है और यहाँ पे मेन सेटिंग्स के अंदर जाना है और यहाँ पे शेयर्ड मेमोरी सपोर्ट करके मिलेगा, इसको ओके कर देना, तभी ये सॉफ्टवेयर आपका msi afterburner के अंदर काम में आएगा। उसके बाद आपको क्या करना है, msi afterburner खोलना है, इसकी सेटिंग्स में जाना है, मॉनिटरिंग के अंदर जाना है, जहां पे मैं पहले आपको स्टार्ट सिखा रहा था। यहाँ पे एक्टिव हार्डवेयर मॉनिटरिंग ग्राफ्स के बगल में तीन डॉट आ रहे हैं, इस पे क्लिक करो और यहाँ पे hwinfo.dll करके फाइल है, इसके ऊपर टिक आ रहा है लेफ्ट में, इसके ऊपर टिक के ऊपर क्लिक करो। और ये जो hwinfo.dll है ना, ये सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करे बिना भी दिखाएगा यहाँ पे, लेकिन फिर वो चलेगा नहीं। हमने सॉफ्टवेयर इंस्टॉल कर दिया है। अब जैसे हम सेटअप पे दबाएंगे नीचे तो यहाँ पे हमारे को कुछ इस तरीके से सोर्सेज दिखाई दे जाएंगे। इसको कुछ नहीं छेड़ना, आपको जस्ट ऐड पे दबाना है। ऐड पे दबाने के बाद जो ये आप अपने सामने stats देख रहे हो, ये hwinfo के सारे के सारे stats हमारे msi afterburner में आ चुके हैं। अब आपके पास कोई भी लैपटॉप या पीसी है जिसका कोई स्टैट नहीं दिखाई दे रहा नॉर्मली, जो मैंने आपको पहले वाले प्रोसेस में बताया था। फॉर एग्जांपल हमारे को सीपीयू का Temperature ऐड करना है, यहाँ पे आप देख सकते हो पी कोर ई कोर के इतने सारे डिफरेंट डिफरेंट Temperature दिखा रहा है, लेकिन हमारे को देखना है सबका कॉम्बिनेशन। तो यहाँ पे सीपीयू पैकेज करके दिखा रहा है, इसके ऊपर जस्ट टिक पे क्लिक करना है और यहाँ पे ओके दबा देना है। और आप यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे हमारा सीपीयू पैकेज करके शो कर गया, इसको भी ओके दबा दो, यहाँ पे भी ओके दबा दो। अब सबसे नीचे आप स्क्रॉल करोगे ना अपने ग्राफ्स में, जो मैं आपको पहले दिखा रहा था, तो यहाँ पे नीचे आप देख सकते हो सीपीयू पैकेज करके आ गया। और यहाँ पे इसको शो इन ऑन स्क्रीन करोगे तो ये आपके गेमिंग के अंदर ओएसडी में दिखा देगा। तो जब आप HWiNFO के थ्रू ग्राफ्स वगैरह ऐड करोगे ना, तो वो कुछ इस तरीके से सेपरेटली दिखाएगा, अलग से टैब बन जाएगा। तो अगर आप चाहते हो उनको सीपीयू या जीपीयू में एडजस्ट करना, तो यहाँ पे ओवरराइड ग्रुप नेम करके आना ना, यहाँ पे बस ग्रुप नेम में उसका ग्रुप डाल दो। जैसे मान लो सीपीयू में ऐड करना है तो सीपीयू डाल दो, अगर कोई जीपीयू का स्टार्ट है तो जीपीयू डाल दो। एंड प्रॉपर वैसे ही लिखना जैसे जीपीयू वन जीपीयू टू आपका ऑफिशियली लिखा आता है, तभी ये उसके ग्रुप में जाके एडजस्ट होगा, वरना नहीं होगा। जैसे आप इसमें नीचे देख सकते हो ओवरराइड ग्रुप नेम में जीपीयू वन लिखा है, तो अगर इस ग्रुप के अंदर हमारे को कुछ भी चीज को ऐड करना है तो उसका ग्रुप नेम को जीपीयू वन का ही नाम देना पड़ेगा। तो भाई ये था मेरी तरफ से updated tutorial msi afterburner का और HWiNFO आपको कहां पे यूज करना, सारा कुछ मैंने आपको बता दिया। तो अब आप भी अपने लिए एक नया लैपटॉप बाय करते हो या एक पीसी बिल्ड करते हो तो अपना लैपटॉप बढ़िया से टेस्ट कर लेना, FPS वगैरह Temperature वगैरह सब बढ़िया है नहीं है, सारी चीजें चेक कर लेना। और अगर वीडियो पसंद आई तो लाइक मार देना, पहले बार आया सब्सक्राइब। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, तक के लिए बाय।